स्टूडेंट्स, आप सब कैसे हैं? मैं doctor Pankaj Parekh, government girls college Jhunjhunu. Students, मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी और टोटल कॉस्ट इनसे रिलेटेड फार्मूलाज बताए थे और प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी हमने एक सॉल्व किया था और आपको एज ए होमवर्क भी मैंने प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने के लिए दिया था। आप में से कुछ एक स्टूडेंट्स ने वो क्वेश्चन किया भी है, उसका किस प्रकार से वो हल होगा उसका आंसर भी मैंने आज आपको भेजा है। आशा करता हूँ आप उसे चेक करेंगे, देखेंगे। स्टूडेंट्स, Financial Management में अपना जो हेडिंग मैंने शुरू किया है वो मैनेजमेंट ऑफ इन्वेंट्री है। जब मैंने ये चैप्टर शुरू किया था तो मैंने आपको एक बात बताई थी कि ये चैप्टर फार्मूला बेस्ड चैप्टर है। आपको इस चैप्टर में फार्मूले याद करने पड़ेंगे, लिखने पड़ेंगे और यदि फार्मूले आपको याद हैं तो आप कोई भी सवाल आसानी से हल कर पाएंगे। इसी क्रम में मैंने आपको मटेरियल लेवल्स से जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं, reorder level, maximum level, minimum level, average level, danger level, इन सब के क्या फार्मूलाज होंगे, इनके अल्टरनेटिव फार्मूलाज क्या-क्या हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको पिछले वीडियोस में बताई हैं। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी और टोटल कॉस्ट हम कैसे निकालेंगे, इनके फार्मूलेज भी हमने डिस्कस किए हैं। अब हम इन सारी चीज़ों से जुड़े हुए न्यूमेरिकल क्वेश्चंस सॉल्व कर रहे हैं। इसी क्रम में आज मैं आपको एक क्वेश्चन और कराने वाला हूं। देखिए, एक सवाल है जिस सवाल में मंथली डिमांड आपको दी है 1000 यूनिट्स। आप सवाल को ध्यान से देखें और मेरे साथ चलने का प्रयास करें। और ऑर्डर कॉस्ट आपको दिया है 100 रुपीज़ पर ऑर्डर, कैरिंग कॉस्ट यहाँ पे 15 रुपीज़ पर यूनिट, नॉर्मल यूजेस यानी एवरेज यूजेस या नॉर्मल यूजेस दोनों एक ही बात होती हैं, 50 यूनिट्स पर वीक है। इसी प्रकार मिनिमम यूजेस 25 यूनिट्स पर वीक हैं, मैक्सिमम यूजेस 75 यूनिट्स पर वीक हैं और रीऑर्डर पीरियड 4 टू 6 वीक है, यानी 4 से 6 हफ्ते, और कॉस्ट पर यूनिट 10 रुपीज़ आपको दी हुई है।
तो स्टूडेंट्स, इसमें सबसे पहले हम निकालते हैं ई ओ क्यू यानी इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी या R O Q reorder quantity. आप सबको फॉर्मूला मालूम है, इसका फॉर्मूला होता है two R O upon C. अब यहाँ पे आर का मतलब एनुअल डिमांड से होता है, एनुअल डिमांड ऑफ यूनिट्स, और हमें क्वेश्चन में मंथली डिमांड दी हुई है, तो इस मंथली डिमांड को हम एनुअल डिमांड में चेंज करेंगे। मंथली डिमांड है 1000 यूनिट्स, तो 12 मंथ्स की डिमांड कितनी हो गई, हम 1000 को 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 12000 यूनिट्स आ गई। और ऑर्डर कॉस्ट पर ऑर्डर आपको 100 रुपये दिए हैं, और इस सवाल में कैरिंग कॉस्ट भी परसेंटेज में नहीं दी, यदि परसेंटेज में दी हुई होती तो हम कॉस्ट पर यूनिट जो आपको 10 रुपये दिए हैं उसका परसेंटेज निकालते, लेकिन इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको सवाल में सीधा carrying cost fifteen rupees per unit दे रहा है। तो हमने सूत्र में इन संख्याओं को फीड किया, दो गुणा बारह हजार गुणा सौ बटे पंद्रह, और इसका अंडर रूट हमने किया तो एक लाख साठ हजार आया, उसका अंडर रूट हमने निकाला तो 400 यूनिट आया, 400 यूनिट्स, यानी हमारा इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी यानी जो सबसे बड़ा ऑर्डर होगा वो 400 यूनिट्स होगा, 400 यूनिट होगा। इसी क्रम में हम आगे टोटल कॉस्ट निकालते हैं। टोटल कॉस्ट में पहली कॉस्ट हमने निकाली परचेज कॉस्ट। परचेज कॉस्ट का फॉर्मूला होता है number of units into cost per unit. यहाँ पे नंबर ऑफ यूनिट्स जो एनुअली है हमें वही काम में लेनी है। एनुअली नंबर ऑफ यूनिट्स है ट्वेल्व थाउजेंड, बारह हज़ार, और हमने इसको 10 से मल्टीप्लाई किया तो एक लाख बीस हज़ार रुपये हमारी परचेज कॉस्ट आ गई। उसके बाद हम ऑर्डर कॉस्ट निकालेंगे। ऑर्डर कॉस्ट का formula annual consumption of units upon E O Q into O यानी ऑर्डर कॉस्ट पर ऑर्डर। तो यहाँ पे एनुअल कंजम्पशन यानी एनुअल डिमांड है बारह हज़ार अपॉन फोर हंड्रेड, चार सौ, जो ई ओ क्यू का आंसर हमारा चार सौ आया इसलिए चार सौ इंटू ओ, ओ कितना है सवाल में हंड्रेड रुपीज़ पर ऑर्डर इंटू सौ, तो इसको सॉल्व करने पे ये आया तीन हज़ार। फिर कैरिंग कॉस्ट का formula E O Q upon two into C, तो चार सौ बटे दो और गुणा पंद्रह, तो ये भी तीन हज़ार आया। प्राय जब हम बिना डिस्काउंट के टोटल कॉस्ट निकालते हैं तो ऑर्डर कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट इक्वल आती है, और हमने इन तीनों कॉस्ट को जोड़ दिया तो एक लाख बीस हज़ार प्लस तीन हज़ार प्लस तीन हज़ार, तो हमारी टोटल कॉस्ट आई एक लाख छब्बीस हज़ार। इस प्रकार ई ओ क्यू आया चार सौ यूनिट, टोटल कॉस्ट आई एक लाख छब्बीस हज़ार। उसके बाद जो मैंने आपको पहले के वीडियो में मटेरियल लेवल्स बताए थे, आगे हमने मटेरियल लेवल्स पे Reorder level, maximum, minimum, average और डेंजर को सॉल्व किया है। फॉर्मूले आपने लिखे होंगे कॉपी में, आप मिलाएँगे। देखिए रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला होता है maximum usage into maximum reorder period. यहाँ पे मैक्सिमम यूजेज आपको सवाल में बिल्कुल क्लियर दिया है 75 यूनिट्स हैं। मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड, अब आप एक बात पे ध्यान दीजिए, आपको सवाल में ऊपर देखिए आप रीऑर्डर पीरियड आपको दिया है फोर टू सिक्स वीक्स, यानी चार से छः हफ्ते। तो यहाँ पे जो चार है वो मिनिमम रीऑर्डर पीरियड है और छः है वो मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड है। और मैं इन दोनों को जोड़ दूं, यानी चार प्लस छः, और उसमें दो का भाग दे दूं तो ये आया पाँच। पाँच होता, पाँच क्या होगा? पाँच होगा नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड, यानी एवरेज रीऑर्डर पीरियड। हम मैक्सिमम और मिनिमम दोनों को जोड़ के उसमें दो का भाग दे देंगे तो नॉर्मल आ जाएगा, और नॉर्मल को मैं एवरेज भी कह सकता हूँ। तो यहाँ पे रीऑर्डर लेवल हमने निकाला, पिचहत्तर को छः से मल्टीप्लाई किया, 450 यूनिट आपका रीऑर्डर लेवल आ गया। फिर मैक्सिमम लेवल का फॉर्मूला होता है R O L plus R O Q minus minimum usage of units into minimum reorder period. तो यहाँ पे रीऑर्डर लेवल अभी अभी हमने निकाला, रीऑर्डर क्वांटिटी ई ओ क्यू अभी अभी हमने निकाली 400, और रीऑर्डर लेवल अभी निकाला 450, दोनों को जोड़ दिया 850 आ गया, माइनस 25 गुणा चार तो ये 100 आ गया। यहाँ साढ़े आठ सौ में से मैंने 100 घटाए तो 750 यूनिट बच गई, ये आपका मैक्सिमम लेवल आ गया। उसके बाद मिनिमम लेवल का formula R O L minus normal usage into normal reorder period. R O L 450 है, अभी आपने ऊपर निकाला, माइनस नॉर्मल यूजेज हमें बिल्कुल साफ साफ दिया है 50 यूनिट है, इंटू फाइव। फाइव कहाँ से आया? Four plus six upon two, maximum plus minimum upon two, तो ये फाइव आया। इस प्रकार मिनिमम लेवल को सॉल्व करने पे ये आया 200 यूनिट, 200 यूनिट्स। और उसके बाद हमने एवरेज लेवल निकाला। एवरेज लेवल निकालने के लिए maximum level plus minimum level upon two, तो साढ़े सात सौ प्लस दो सौ बटे दो, तो चार सौ पिचहत्तर यूनिट हमारा एवरेज लेवल आ गया। उसके बाद हमने डेंजर लेवल निकाला, maximum minimum usage into minimum reorder period, यानी पच्चीस गुणा चार बराबर सौ यूनिट्स।
इस प्रकार आपने देखा कि ये जो पूरा सवाल है ये फॉर्मूलों पर आधारित है। यदि फॉर्मूले याद हैं तो सवाल को हल करना बहुत ही आसान है, क्योंकि इसमें सिंपल सी कैलकुलेशन है, कोई बहुत बड़ा गणित नहीं है। इसलिए आपको मैनेजमेंट ऑफ इन्वेंट्री के मटेरियल लेवल्स और EOQ total cost, इनके सारे फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। मैं जो सवाल आपको अंत में देता हूँ, आपको ग्रुप पे भेजता हूँ, वीडियो के अंत में देता हूँ, उनको आप रेगुलरली साथ-साथ निकालते रहिए ताकि आप सूत्र भी आपको याद होते जाएं। अब इसी क्रम में मैं आपको एक सवाल करने के लिए दे रहा हूँ जो आपको घर पे करना है और आप करके मुझे सॉल्यूशन करके आप मुझे भेजेंगे। देखिए इसमें एनुअल डिमांड आपको दे रहा है 2400 यूनिट, यूनिट की प्राइस है 2.40, order cost per order four rupees. उसके बाद ये आपको कैरिंग कॉस्ट परसेंटेज में दे रहा है, storage cost two percent, interest rate ten percent और लीड टाइम हाफ मंथ, आधा महीना आपको दे रहा है। और आपसे ये दो चीज़ें पूछ रहा है कि find out economic order quantity and total amount of inventory cost, यानी आपको EOQ निकालना है और टोटल कॉस्ट निकालना है। तो स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में इतना ही। मैंने जो सवाल आपको दिया है उसको आपको सॉल्व करना है और मैं रोज़ आपको सवाल दे रहा हूँ, रोज़ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हम लोग निकाल रहे हैं। तो मैं आपसे भी ये आशा करता हूँ कि आप इस अवसर का, जब तक हमारी क्लास कॉलेज में फिज़िकली ना लगें, आप रोज़ इस वीडियो को देखें और जो सवाल मैं आपको देता हूँ उसको आप घर पे करें। यदि आपको कोई समस्या है तो आप मुझे फ़ोन करके या ग्रुप पे भी पूछ सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।